Hello Everyone, कैसे हैं आप सब। आप सभी का एक बार फिर से मेरे channel Halchal in Bollywood पर स्वागत है। एक Choreographer के रूप में अपने करियर की शुरुआत करने वाले और फिर हसीन दिलरुबा जैसी फिल्म में क्रिटिकल परफॉर्मेंस देकर एक बेहतरीन एक्टर के रूप में खुद को स्टैब्लिश करने वाले vikrant massey अब सिंगल नहीं रहे। जी हाँ, उन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड शीतल ठाकुर से शादी कर ली है। वैसे तो ये शादी गुपचुप तरीके से 14 फरवरी 2022 को ही हो गई थी और उन्होंने रजिस्ट्रेशन उसी दिन करवा लिया था, पर उन्होंने फिर से परंपरागत तरीके से 18 फरवरी 2022 को अपने वारसोवा वाले घर पर फिर से शादी की। शादी बहुत ही प्राइवेट तरीके से हुई, जिसकी भनक तब तक मीडिया को नहीं लगी जब तक कि 19 फरवरी को उनकी तस्वीरें इंस्टाग्राम पर शेयर नहीं हुई थी। विक्रांत एक रोमन कैथोलिक हैं, पर उनकी मां का परिवार यानी कि ननिहाल सिख धर्म को फॉलो करता है। विक्रांत की गर्लफ्रेंड भी एक हिंदू है, इसलिए उनकी शादी हिंदू रीति रिवाज से ही हुई। विक्रांत और शीतल का रोका 2019 में ही हो चुका था और शादी 2020 में होने वाली थी, पर कोविड के कारण शादी टलती चली गई। वैसे शादी जब भी होती तब भी मीडिया को खबर बाद में ही लगती, क्योंकि विक्रांत बहुत ही प्राइवेट किस्म के इंसान हैं। वो मीडिया को अपनी पर्सनल लाइफ से दूर ही रखते हैं। एक इंटरव्यू में जब उनसे उनकी शादी के बारे में पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि मैं बहुत ही प्राइवेट किस्म का इंसान हूँ और हमेशा ऐसा ही रहूँगा। मीडिया को ना तो मैंने अपनी लाइफ में एंट्री लेने दी है और ना ही लेने दूंगा। तो मुझे लगता है कि जब भी मेरी शादी होगी तो वो बिल्कुल वैसे ही होगी जैसे कि एक प्राइवेट सेरेमनी होती है। वैसे भी विक्रांत की शादी में कोविड के कारण गेस्ट लिस्ट जो थी वो बहुत ही लिमिटेड हो गई थी और शादी की पिक्चर्स में जाना पहचाने चेहरे में केवल एक चेहरा नजर आया, वो है सुमोना चक्रवर्ती का, जो कि इंडस्ट्री से दिखाई दी। विक्रांत की शादी और सेरेमनी की तस्वीरें सोशल मीडिया पर रिलीज हो चुकी हैं। अपनी शादी की एक पिक्चर इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हुए विक्रांत लिखते हैं कि सात सालों का ये सफ़र आज सात जन्मों में बदल गया। इस सफ़र में हमारा साथ देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। विक्रांत और शीतल 2015 में broken but beautiful web series के दौरान मिले थे, तभी से ये दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। शीतल के बारे में विक्रांत का कहना है कि शीतल बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर की हैं और यही एक बात है जो विक्रांत को उनकी बहुत पसंद भी है और नापसंद भी। पसंद इसलिए क्योंकि वो हमेशा विक्रांत के मुंह पर उनके काम के बारे में सच बोलती हैं और नापसंद इसलिए क्योंकि कभी-कभी ये बहुत इरिटेटिंग हो जाता है। बहुत कम लोगों को पता है कि विक्रांत एक ट्रेंड कंटेम्प्रेरी और मॉडर्न जैज डांसर हैं। उन्होंने शामक डावर के साथ भी काम किया है। विक्रांत को सात साल की उम्र से ही डांस का बहुत शौक था और इसलिए उन्होंने करियर के रूप में इसे ही चुना। साथ में वो थिएटर भी करते थे। इंडस्ट्री में उन्हें पहला काम एक Choreographer के रूप में ही मिला था। उन्होंने एक शो धूम मचाओ धूम को कोरियोग्राफ भी किया था, पर किस्मत में उन्हें एक एक्टर के रूप में सक्सेसफुल होना लिखा था। फेमस टीवी शो बालिका वधू में श्याम मदन सिंह का किरदार निभाकर उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की।
आज वो मिर्जापुर, क्रिमिनल जस्टिस, कार्गो और छपाक जैसी फिल्मों में अपने किरदार से लोगों के दिल पर राज कर रहे हैं। अगर शीतल की बात की जाए तो वो भी एक एक्ट्रेस और मॉडल हैं। आपने उन्हें ब्रोकन बट ब्यूटीफुल, बृजमोहन अमर रहे और छप्पड़ फाड़ के जैसी फिल्मों में देखा होगा। विक्रांत और शीतल को तापसी पन्नू, बॉबी देओल, सोनाक्षी सिन्हा, ईशा गुप्ता, मौनी राय, नकुल मेहरा, आदित्य नारायण जैसे सेलिब्रिटी ने शादी की बधाइयाँ दी है। मैं भी अपने इस चैनल की तरफ से उन्हें शादी की ढेर सारी बधाइयाँ देती हूँ। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सेफ रहें। Thank you so much.